हेलो दोस्तों, मैं आज आप लोग को दिखाऊंगा अपने कंप्यूटर या लैपटॉप की Hard disk की स्पीड कैसे चेक करें। हम चेक करना चाहेंगे कि हमारे कंप्यूटर में या लैपटॉप में किसकी स्पीड की कमी की वजह से हमारा कंप्यूटर स्लो होता है। अगर हमारे कंप्यूटर में Hard disk की स्पीड अगर स्लो होगी तो बूटिंग स्लो होगी, कोई भी एप्लीकेशन खुलने में स्लो खुलेगा, कॉपी पेस्ट भी स्लो होगा। इसके लिए हम एक एप्लीकेशन का यूज करेंगे, Crystal disk info. खोल लेंगे गूगल क्रोम, उसमें गूगल क्रोम में सर्च करेंगे हम Crystal disk info. इसमें तीन वर्जन है, पाँच एम बी का, दूसरा है एक सौ नब्बे एम बी का, तीसरा एक सौ चालीस एम बी का। हम डाउनलोड करते हैं दूसरा वाला एक सौ नब्बे एम बी का। इस पर डाउनलोड बटन पर क्लिक करते हैं और इसमें एक्सेप्ट करने के बाद डाउनलोड होना शुरू हो जाएगा। देख रहे हैं इसमें ये एक सौ नब्बे एम बी का है, बहुत धीरे डाउनलोड हो रहा है। इसके सर्वर में कुछ इशू हो सकता है, इसलिए हम इसको डाउनलोड करेंगे किसी और डाउनलोड मैनेजर से। इसलिए इसकी लिंक कॉपी कर लेते हैं और इसको पेस्ट करेंगे फ्री डाउनलोड मैनेजर में, एफ डी एम। इससे डाउनलोड करते हैं। इसमें तीन मिनट में डाउनलोड हो जाएगा। थोड़ा फास्ट फॉरवर्ड कर लेते हैं। इसको डाउनलोड होने के बाद इसको अनजिप कर लेंगे, एक्सट्रैक्ट। पहले हम इसको इंस्टॉल करते हैं। अब यस करें, फिनिश करें, लॉन्च। इसको देखें, इसमें हम अपना कोई भी हार्ड ड्राइव सेलेक्ट करेंगे। इसमें गीगाबाइट एम बी में दिया हुआ है। अगर आपके कंप्यूटर में एक से ज़्यादा Hard disk या SSD लगी हुई है, उसकी अलग-अलग कंपैरिजन या स्पीड टेस्ट करना चाहते हैं, तो पहले हम आ जाते हैं अपने डिस्क मैनेजर में। वहाँ देख सकते हैं कि कौन सा डिस्क कौन सा ड्राइव का है।
एक Hard disk ज़ीरो है और एक वन है। और दूसरा तरीका है कि अपने टास्क मैनेजर में आ जाते हैं। टास्क मैनेजर के लिए नीचे ऑप्शन किया, वहाँ से टास्क मैनेजर खोल लिया। इसके बाद इसमें हमें शो करेगा CPU, memory, disk one, disk zero. इसमें जो मेरा डिस्क ज़ीरो है वो SSD है, इसमें शो कर रहा है, और जो डिस्क वन है वो HDD है। और उसमें कौन-कौन से ड्राइव बने हुए हैं, कौन सी Hard disk किस कंपनी की है। हमने देखा उसमें जी और सी हमारी SSD है, तो SSD को हम चेक करते हैं, ऑल पे क्लिक करते हैं और इसको हम थोड़ा फास्ट फॉरवर्ड कर देते हैं। ये एन वी एम ई नहीं है, M dot two SATA S S D है। इसकी स्पीड रीडिंग की 500। अब दूसरा है हमारे पास Hard disk HDD। अब ये इसमें हमारे एफ, डी और ई ड्राइव है, इसमें से कोई भी ड्राइव सेलेक्ट कर सकते हैं। हमने एफ सेलेक्ट किया है, इसको थोड़ा फास्ट फॉरवर्ड करें और इसमें रीडिंग रीड स्पीड एक सौ नौ एम बी और राइट स्पीड एक सौ सात एम बी आई है, जबकि ये SSD से लगभग पाँच गुनी कम है। आप भी अपने Hard disk की स्पीड चेक करें। अगर आप में SSD लगी है तो उसकी स्पीड कितनी है ये चेक कर सकते हैं। और इसी तरह की जानकारी के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक करें अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो, और शेयर करें अपने दोस्तों के साथ। धन्यवाद।